Pregnancy का समय खूबसूरत और बेहतरीन समय होता है, लेकिन यह आसान नहीं होता, क्योंकि समय माँ के शरीर में कई तरह के बदलाव आ रहे होते हैं। तो आपके 9 महीने आरामदायक गुजरे, इसके लिए आप क्या कर सकती हैं? एक्सरसाइज। जी हाँ, आप चाहे कितनी भी थकावट क्यों ना महसूस कर रही हो, लेकिन pregnancy के दौरान वर्कआउट करना ना सिर्फ आपके लिए बल्कि आपके होने वाले बच्चे के लिए भी लाभदायक होगा। ऐसे में योग का एक ऐसा अभ्यास है जो pregnancy के दौरान महिलाओं के लिए ना सिर्फ सुरक्षित बल्कि फायदेमंद भी होता है। इससे आपको pregnancy के दौरान दर्द से मुक्ति मिलेगी और आपका शरीर लेबर और डिलीवरी के लिए तैयार भी होगा। साथ ही योग में शामिल सांस लेने की प्रक्रिया तनाव दूर करेगी। तो आइए जानते हैं कि pregnancy के दौरान कौन-कौन से आसन करने चाहिए। मर्जरी आसन, गौमुखा आसन। अगर आप pregnancy के दौरान पीठ दर्द से जूझ रही हैं तो आपको ये दोनों आसन करने चाहिए। इस आसन में आपकी रीढ़ खिंचती है और पेट हवा में लटका होता है, जिससे आपको दर्द में आराम मिल सकता है। यह आसन बच्चे को सही पोजीशन में लाने में भी काम करता है। दंडायमाना भ्रमणासन। यह आसन गर्भवती महिलाओं के लिए बेहद फायदेमंद माना जाता है। ये बॉडी वॉल को मजबूत बनाने का काम करता है। बॉडी वॉल ही बच्चे को पेट में सहारा देती है, इसलिए इसका मजबूत होना बहुत जरूरी है। अधोमुख श्वानासन। इस आसन को आप दीवार के सहारे से कर सकते हैं और ये आसन आपकी पीठ के ऊपरी हिस्से और कंधों के दर्द को आराम देगा। जिन गर्भवती महिलाओं को सीने में जलन की समस्या रहती है उन्हें यह आसन जरूर करना चाहिए। उत्कट कोणासन। इस आसन को भी pregnancy के दौरान करना बेहद कारगर माना जाता है। इस आसन से भी महिलाओं की बॉडी वॉल मजबूत होती है। इस आसन के नियमित अभ्यास से हिप्स भी खुलते हैं, जिससे डिलीवरी के समय किसी तरह की दिक्कत नहीं होती। बद्ध कोणासन। इस आसन को करते समय अपना पोस्चर सही बनाए रखें और गहरी सांस लें। इसके अलावा आप पैरों और काफ मसल्स की भी मसाज करें। इससे ब्लड सर्कुलेशन बेहतर होता है, अतिरिक्त वजन के भार का स्ट्रेस भी कम होता है। लेख में उल्लेखित सलाह और सुझाव सिर्फ सामान्य सूचना के उद्देश्य के लिए है, इन्हें पेशेवर चिकित्सा सलाह के रूप में नहीं लिया जाए। हमारा चैनल इसकी पुष्टि नहीं करता है। कोई भी सवाल या परेशानी हो तो हमेशा अपने डॉक्टर से सलाह जरूर लें।